नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Soyabean के पराठे। अब ये इतने मज़ेदार वाले पराठे हैं ना, इससे आपके ना दो दो काम हो जाएँगे और ये खाने में इतने टेस्टी लगते हैं। और आप देखिए फूले फूले पराठे बन रहे हैं और सोयाबीन में तो काफ़ी ज़्यादा प्रोटीन होता है, तो ये पराठे बनाना तो बनता है। तो सबसे पहले हम आटा गूंद लेंगे। उसके लिए मैंने एक बाउल में मैं डाल दिया है दो से तीन कटोरी गेहूँ का आटा। इसी के साथ ना स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच तेल या फिर आप घी भी डाल सकते हैं। अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो जैसे हम रोटियों के लिए आटा गूंदते हैं ना, गेहूँ के आटे की रोटियों के लिए ना ही ज़्यादा सख्त ना ही ज़्यादा नरम, बस ऐसे मीडियम सॉफ्ट ही आट-, आपको आटा गूंदना है पराठों के लिए। उसके बाद थोड़ा सा तेल लगाकर आटे को अच्छे से मसल लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आटे को अच्छे से मसल लिया है। उसके बाद फिर से थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे हम ढककर रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तो बस इसे पाँच से दस मिनट तक रख दीजिए। तब तक हम बनाएंगे सोयाबीन की ड्राई वाली चटनी, जिसे आप एक महीने से ज़्यादा रख सकते हैं। तो गैस को ऑन कर ले, कढ़ाई रखें और इसमें डालना है दो चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो एक कप सोयाबीन डाल देनी है। ये कच्ची सोयाबीन ही आपको डालनी है और इसे भूनना है लगभग धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट के लिए। तो बस इस तरह से भूनते जाए, हल्के हल्के निशान आना शुरू हो जाएंगे। तो चार से पाँच मिनट तक भूनने के बाद इसके अंदर आपको सूखा नारियल डाल देना है, आधा कप जितना सूखा नारियल। इसी के साथ ना आठ से दस कड़ी पत्ते डाल दें और इसे भी आपको अच्छे से भूनना है, जैसे कि मैंने आपको कहा। साथ ही साथ मैंने इसके अंदर डाल दिए आठ से दस लहसुन की कलियाँ। अच्छे से भूनते जाएंगे, तकरीबन इसे पाँच से छः मिनट तक भूनें, जब तक देखिए इस तरह से मार्क्स आना शुरू हो जाए। और फ्लेवर के लिए एक चौथाई चम्मच जितना जीरा भी डाल दीजिएगा और ये तो फटाफट से ही भुन जाता है। देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई है। अब इन भुनी हुई चीज़ों को हम मिक्सर जार के अंदर डाल देंगे। साथ ही साथ इसके अंदर मैं डाल रही स्वाद के अनुसार नमक, इसी के साथ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दिया और आधी छोटी चम्मच चीनी डाल दी है। अब पानी वगैरह कुछ नहीं डालना, इसे ढककर पीस लेना है। तो ये सोयाबीन की ड्राई चटनी बनकर तैयार है। आप इसे एक महीने से ज़्यादा स्टोर कर सकते हैं। इसका तो हम पराठा बनाएंगे, पर आप चाहें ना तो आप इसे दाल चावल के ऊपर डालकर भी खा सकते हैं, रोटी के साथ भी खा सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से कोई भी एयर टाइट कंटेनर में या कांच की कंटेनर में आप इसे रख दीजिए और एक महीने से ज़्यादा आप इसे बाहर रख सकते हैं। कहीं ट्रैवलिंग में जा रहे तो भी बना सकते हैं और खा सकते हैं। देखिए चटनी के ऊपर थोड़ा सा घी या तेल डालकर गर्मा-गर्म रोटी के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। पराठों के लिए आपको क्या करना है, ये जो ड्राई चटनी बनाई थी ना वही प्लेट में डाल दे।
और इसी के साथ ना दो से तीन बारीक कटे हुए प्याज, चार से पाँच बारीक कटी हरी मिर्ची, थोड़े से धनिया के पत्ते, फिर से हम नमक डालेंगे और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पराठे के लिए एकदम स्पाइसी स्पाइसी और टेस्टी टेस्टी स्टफिंग बनकर तैयार है। देखिए अभी से कितनी बढ़िया लग रही है और ये पराठों का स्वाद इतना बढ़िया आता है ना, लगभग पाँच से दस मिनट हो गए हैं। देखिए इस तरह से आटे को भी रखते हुए तो हमें आटे को अच्छे से मसल लेना है और इस तरह से आटे को मसलने के बाद हम लोई निकाल लेंगे और इसे भी हम दोनों हाथ के बीच में अच्छे से मसल लेंगे। उसके बाद चकले पर रखकर दोनों तरफ हम सूखा गेहूँ का आटा इस तरह से छिड़क लेंगे और छिड़कने के बाद इसे हमें बेलना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बेलन की मदद से इसे एक गोल रोटी की तरह बेल लें, फिर बीच में थोड़ा सा तेल लगाएं और ये जो बनाई हुई हमारी स्टफिंग है एकदम बीच में रखेंगे। खूब सारी डालनी है, इतनी भी ज़्यादा नहीं, पर इस तरह इस तरह से आपको डाल देनी है। और इसे अच्छे से पैक करते हुए ये जो एक्स्ट्रा का आटा है वो निकाल ले, थोड़ा सा दबा ले, उसके बाद फिर से सूखा गेहूं का आटा लगाकर अब आपको इसे बेलना है। तो अब देखिए जो पराठे ना, पराठे और रोटी में थोड़ा सा फ़र्क रखिएगा, क्योंकि रोटी पतली हो ना उतनी ज़्यादा अच्छी लगती है और पराठा थोड़ा सा हल्का सा मोटा हो ना तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ज़्यादा मोटा भी नहीं, बस इस तरह से रखिए और इसे गरम गरम तवे पे डाल दीजिए। और जैसे आपको लगे कि हल्का हल्का सिकना शुरू हो गया है तो तेल या फिर घी या फिर मक्खन से इसे आपको अच्छे से सेकना है। देखिए तवा पहले से ही गर्म करने रख दीजिएगा और फिर ही गरम गरम तवे पे आपको पराठा डालना है और इसे अच्छे से सेकना है, क्योंकि देखिए रोटी नहीं ये पराठा है। तो क्या होता है ना कि पराठा थोड़ा सा मोटा होता है, वो अगर आप अच्छे से नहीं सेकते तो वो कहीं ना कहीं से कच्चा रह जाएगा, फिर खाने में अच्छा नहीं लगेगा। देखिए पराठे फूल भी रहे हैं और एक नहीं सारे के सारे पराठे ऐसे ही फूलेंगे। दूसरा भी पराठा मैंने डाल दिया है और इसे भी मैं, मैंने तो तेल ही लगाया, आप चाहे तो घी या मक्खन भी लगा सकते हैं। देखिए पराठे कितने बढ़िया फूल रहे हैं। तो बस ये गर्मा गर्म पराठे बनकर तैयार है। चलिए मैं इसे आपको कट भी करके दिखा देती हूँ। देखिए अंदर से कितना बढ़िया लग रहा है, हर कोने पर स्टफिंग है। तो इसे दही या अचार या ऐसे ऐसे ही खाएं या चाय के साथ लीजिए, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.